हेलो फ्रेंड्स हमारे स्पेचल सेग्मेंट डूपते को नौका का सहारा में आपका स्वागत है तो यह जो हमने सेग्मेंट है वो एक बेसिकली सेंपल कोश्चन पेपर त्यार किया है माइक्रोप्रोसेसर एंडिट एप्लिकेशन पे जो चातर किसी कारणवर्ष तयारी शुरू ना कर पाए हो या जिनकी तयारी चल रही हो उनके लिए सेंपल पेपर बहुत उपियोगी सावित होगा ऐसी मैं आशा करता हूँ और इस सेंपल पेपर में हमने आपको परिक्षा में सम्मलित होने वाले संभावित प्रशनों का एक कोश्चन बैंक त्यार करके दिया है यदि इस सेंपल पेपर में से कोई भी प्रशन किसी भी परिक्षा में आता है तो वो मात्रेक सहीं होगा तो सबसे पहले हम देखेंगे दो नमबर के question किस तरीके से बन सकते है समभावित तो सबसे पहला question हो सकता है name ऐनी two data transfer instruction तो two data transfer instruction आप से पूछ सकता है दो नमबर में write the working of ALE and IOM pin यानि कि address slash enable input output memory pin के बारे में आप से पूछ सकता है क्या हो सकता है क्या है ये दो नमबर में समभावित प्रशन है ये name different type of memories memories के नाम पूछ सकता है RAM, ROM, DRAM, static DRAM ये सब आप से उसका chart आप बना के बता सकते हैं इसे दो नमबर में explain any two logical instruction कोई दो logical instruction लिख के आप उसे बता सकते हैं जैसे XRA ठीक है इस तरीके से आप दो बता सकते हैं कोई instruction define addressing mode with one example कोई भी addressing mode आप 8086 का 8085 का या 8051 का addressing mode एक्जामपल सब दा सकते हैं explain the logic of tri-state buffer tri-state buffer का भी आप बता सकते हैं ये भी एक संभावित प्रशन है name any three 16-bit MPU name any three 16-bit MPU 16-bit के MPU उसका नाव आप से पूछा है तो आप बता सकते हैं so advantages of interrupt driven IO devices ये advantages आप बता सकते हैं कोई 2 या 3 advantages आप बता सकते हैं और संभावित प्रशन देखिए दो नंबर के difference between microprocessor and microcontroller तो इसमें आप इसका differentiation लिख सकते हैं 2 या 3 line में ठीक है दोनों के लिए 2-2-3-3 line लिसकते हैं comparison between power PC 601 and 603 इसका comparison chart आपको हमने बताया था वह आप बता सकते हैं फिर DMA define DMA DMA को define करके इसका basic operation आप बता सकते हैं दो नंबर के लिए ये संभावित प्रशन है name the interrupts of 8086 MPU 8086 MPU के interrupts ये भी आप बता सकते हैं ये भी एक संभावित प्रशन है differentiate between maskable and non-maskable interrupts maskable और non-maskable interrupts के बीच में difference आप बता सकते हैं तो ये आपके संभावित दो नंबर के प्रशन हमें आपके बता हैं इसके बाद 5 नंबर के प्रशन अगर हम देखें what is the general what is the purpose of ALU arithmetic logic unit का purpose क्या हो सकता है ये आपके लिए 5 नंबर का प्रशन हो सकता है explain pentium and power pc in detail pentium और power pc के बारे में detail में आप से पूछा जा सकता है ये एक mask नंबर का प्रशन हो सकता है संभावित प्रशन है ये explain dram interfacing with MPU dram interfacing पूछी जा सकती है MPU 8085 की 5 नंबर के प्रशन संभावित प्रशन में explain register organization of MPU register organization MPU का आप से 5 नंबर में पूछा जा सकता है what is the difference between mnemonics and machine codes machine code or mnemonics के बीच में क्या difference है ये 5 नंबर में आप से सवाल पूछा जा सकता है यही एक संभावित प्रशन है explain the evolution of microprocessor microprocessor का evolution आपको बताएं तो आप भी बता सकते हैं एक chart बना के 5 नंबर में एक संभावित सवाल ये आप से पूछा जा सकता है और देखें तो explain the concept of byte organization in memory explain the interfacing of A2D converter with MPU8085 ये भी आप से 5 नंबर के सवाल पूछे जा सकते है explain the interrupt of MPU8086 MPU8086 के interrupt आप से पूछे जा सकते है 5 नंबर के सवाल ठीक है और explain program control instruction program control instructions आप से पूछे जा सकते है 5 नंबर में उसके बाद explain PSW register in MPU8085 ये एक 5 नंबर के सवाल हो सकता है write a short note on programmable timer 8259 इसमें आप short note करीब 5-7-10 line का short note लिख सकते है इसमें इसको आप बता सकते है और उसके बाद इसका diagram बना के इसके interfacing आप बता सकते है इसके pin से दा सकते है तो ये एक संभावित प्रशन हो सकता है 5 नंबर का फिर next है what is memory addressing partitioning what is the use of technique this technique in the computer system memory addressing या partitioning क्या होता है इसका computer system में क्या उप्योग होता है ये भी एक 5 नंबर का संभावित प्रशन हो सकता है explain the difference between MPU and MC using proper diagram यानि के microprocessor unit और microcontroller unit में difference आप से block diagram के help से पुछा जा सकता है 5 नंबर में संभावित प्रशन write a short note on RS-232 standard ये भी एक 5 नंबर का संभावित प्रशन हो सकता है explain the register organization of MPU-8086 MPU-8086 का register organization ये भी एक संभावित प्रशन हो सकता है explain the various type of memories in microcomputer system microcomputer system में 5 नंबर का संभावित प्रशन ये भी हो सकता है तो ये आपके 5 नंबर के संभावित प्रशन थे उसके बाद हमने आपको एक इस sample paper त्यार करके दिया है जिसे आप धाई घंटे बैट के अगर practice करेंगे तो आपकी speed और आपको ये भी पता चल जाएगा कि आपको क्या मेहनत करनी है कहां पर आप lag कर रहे है तो इसके हमने question कोशिश किये कि पिछले question से अलग हो ताकि आपके पास question bank और अच्छा त्यार हो सके तो इसमें देखे पहले में दो पार्ट जैसे कि आप करने होते है explain digital computer system using proper block diagram explain signal CSALE and IOM in detail write a short note on DMA 8237 तो इसमें से कोई दो पार्ट आते हैं इस तरीके से आप कर सकते हैं कोशिश करिएगा कि आप सारी पार्ट कर ले उसके बाद उसमें देखे write a short note on instruction register, program counter and stack pointer explain the memory organization in MPU 8085 explain 8259 PIC in detail ये भी आपके संभावित प्रशन है साभी प्रशन पांच नंबर के हैं इसमें उसके बाद देखे तीसरे question में पूछा है differentiate between program input output and interrupt input output driven systems ये भी पांच नंबर का संभावित प्रशन हो सकता है तो ये भी आप अच्छा प्रशन है write a short note on A2DA and D2A converter write a short note on A253 programmable timer उसके बाद fourth question देखे ये programming के लिए question हमने डाला अलग से write any four data transfer instructions and explain them in detail data transfer instruction पूछी है जैसे कि move, LDA तो जो भी data transfer instruction है MVI या आप बता सकते है इन्हें explain कर सकते हैं और भी है फिर दूसरा प्रोग्राम में एक assembly language program है write a assembly program assembly language program to add two data, two numbers stored at memory location 2500H and 2501H and store the result at memory location 2502H तो इसके बाद एक और प्रोग्राम दिया है write a assembly language program to compare two eight bit data using LDA instruction LDA instruction का इस्तमाल करके दो eight bit के data को compare करने के लिए प्रोग्राम लिखना है ये भी एक प्रशन हो सकता है फिर एक पांचवा देखिए है हमने question बनाया है इसमें explain the working of flag register in MPU 8085 तो flag register का क्या का मैं आपको detail में बताना है explain the architecture of microcontroller 8051 ये भी आपको बताना है पांच नंबर में write a short note on program control instruction program control instruction पर आपको एक short note बनाना है तो ये basic लिए आपका एक model question पर हमने त्यार किया है कोशिश करेगा धाई गंटे से पहले इसको solve कर लें अच्छे से solve करें साफ साफ solve करें जब आप block diagram बनाएं तो block diagram अपनी copy के left side बनाया और right side में उसे explain करें जिससे की check करने वाले को भी असानी होगी और आपको लिखने में भी समस्य नहीं होगी बार-बार page पलटने से आपका time भी बचेगा तो ये एक tip है किस तरीके से आपको उसमें लिखना है ठीक है block diagram आपको शिश करें pencil से बनाएं अगर आप चाते हैं कि आपके इस test को आपके इस model paper के solution को मैं चेक करूँ या आपको suggestions दूँ आपको बताऊं कहां गलती हो रही है तो ये मेरी email ideas पर आप इसको भेज सकते हैं आपको इसका answer जो भी है जैसी है मेरी को समय मिलेगा मैं इसका आपको answer जरूर बेजूँगा तो ये था आपका basically हमने question bank जो आपको बेजा है microprocessor and its application के लिए thank you very much अगर आपको ये channel पसंद आया हो तो इसे subscribe कर ले bell icon पे click करें और channel को subscribe कर ले